Hello everyone, class eight mathematics का चैप्टर 11 शुरू कर रहे हैं आज। चैप्टर का नाम है mensuration. Exercise 11.1 Question number 1 करेंगे। A square and a rectangular field with measurements as given in the figure have the same perimeter. देखिए एक स्क्वायर दे रखा है और एक rectangular field दे रखा है, इनके मेजरमेंट दे रखे हैं और इन दोनों का सेम perimeter, perimeter दोनों का सेम दे रखा है। Which field has a larger area. अब हमें यह पता करना है इन दोनों में से एरिया किसका बड़ा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, स्क्वायर का perimeter निकालते हैं और जितना आएगा उसको रेक्टेंगल के perimeter के बराबर लिख देंगे। तो देखो perimeter ऑफ स्क्वायर क्या होगा, तो लिख लेते हैं पहले perimeter of square equal to, ये होता है फोर इंटू साइड, तो हमने लिख दिया फोर इंटू साइड। अब देखिए यहाँ साइड दे रखी है सिक्सटी, तो क्या होगा फोर इंटू सिक्सटी। आंसर कितना आएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर सिक्स ट्वेंटी फोर होता है और एक जीरो है तो हमने एक जीरो लगा दी, मीटर में है तो मीटर में भी इसके साथ यूनिट लगा दी। यही perimeter रेक्टेंगल का भी हो गया। यहाँ पर भी सेम लिख देते हैं कि perimeter of rectangle equal to लिख देंगे टू फोर्टी मीटर। तो लिख देते हैं यहाँ पर perimeter ऑफ रेक्टेंगल। तो रेक्टेंगल का perimeter कितना होता है, रेक्टेंगल का perimeter का आपको फॉर्मूला पता है क्या होता है, two into L plus B, और ये हमारा कितना होगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कितना, टू फोर्टी मीटर। ठीक है, तो यहाँ पे अगर टू मल्टीप्लाई में इस ब्रैकेट के साथ तो ये टू दूसरी तरफ जाएगा तो डिवाइड में आ जाएगा, कितना आएगा एल प्लस बी कितना आ जाएगा टू फोर्टी अपॉन टू। ठीक है, इसको कैंसिल आउट कर देते हैं तो ये आ जाएगा कितना वन ट्वेंटी। अब देखिए एल प्लस बी आ गया वन ट्वेंटी और एल कितना दे रखा था यहाँ पर एटी मीटर। ठीक है, ये लेंथ है तो अस्सी मीटर, तो यहाँ लिख देते हैं हम eighty plus B equal to one twenty metre. B को यहीं रहने देते हैं तो ये एट्टी दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी माइनस एट्टी, one twenty में से एट्टी को घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फोर्टी मीटर। तो यहां पर देखिए ब्रेड्थ कितनी आ गई फोर्टी मीटर, यहां लेंथ दे रखी है, अब ब्रेड्थ आ गई। अब हम आसानी से दोनों का एरिया निकाल सकते हैं। अब देखिए अगर हम पहले एरिया ऑफ स्क्वायर की बात करें तो देखो एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है, एरिया ऑफ स्क्वायर होता है साइड इंटू साइड, तो साइड दे रखी है सिक्सटी, तो क्या होगा सिक्सटी इंटू सिक्सटी, तो देखो कितना आ जाएगा सिक्स सिक्स जा होता है थर्टी सिक्स और जीरो इंटू जीरो, यहाँ दो जीरो है तो दो जीरो यहाँ लग जाएंगे, तो three six zero zero metre square. ऐसे ही एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकाल लेते हैं, तो एरिया ऑफ एरिया ऑफ रेक्टेंगल का हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, एल इंटू बी। तो एल इंटू बी लिख देते हैं। देखो लेंथ कितनी है 80 और ब्रेड्थ, ब्रेड्थ कितनी है 40, तो क्या लिख देंगे 80 इंटू 40। इन दोनों को आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, दो जीरो है तो लास्ट में तो दो जीरो यहाँ लग जाएंगे, और एट फोर जा कितना हो जाएगा 32, 3200 मीटर स्क्वायर आ गया रेक्टेंगल का एरिया। अब आप आसानी से बता सकते हैं कि किसका एरिया ज्यादा है, तो देखिए स्क्वायर का एरिया ज्यादा है, स्क्वायर का एरिया 3600, रेक्टेंगल का 3200। तो हम यहाँ लिख देंगे therefore square has larger area. ठीक है, तो क्वेश्चन 1 हमारा कंप्लीट हो गया। आई होप कि आपको इस समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 के साथ।